हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Adda247 CUET के इस परिवार के अंदर। जैसा कि आप सभी को पता है, आप लोग बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि सर Official डेटा बता दीजिए, कितने एप्लीकेशन फॉर्म्स आए हैं, कितने लोगों ने किस पेपर को सबसे ज्यादा चुना है, क्योंकि उसी के बेसिस पे तो डिसाइड होने वाला है कि हमारा पेपर ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा। तो यही जो आप लोगों की प्रॉब्लम थी उसका सोल्यूशन लेके आपका भाई आ गया है और एनटीए ने ऑफिशियली आप सभी के लिए रिलीज कर दिया है कि यार आप लोगों के कौन कौन से पेपर में कितने रजिस्ट्रेशन आए हैं और इस बार हाईएस्ट नंबर किसमें देखने को मिला है। तो उन्हीं सारी चीजों पर चर्चा करने वाला हूं वीडियो के अंदर। वीडियो को लास्ट तक देखना, अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं इसको शेयर कर देना है। और सबसे बड़ी बात यार ये कंफर्म है कि यार कंपटीशन तो है सब्जेक्ट वाइज अगर मैं देखूं तो। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं छोटी सी चीज आप सभी को बताना चाहूंगा मेरे भैया, वो यह है कि देखो प्रतिज्ञा 2.0 की ओरिएंटेशन क्लासेस आते हैं तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो प्रतिज्ञा 2.0 बैच के अंदर। Y485 coupon code है, इसको लगा के, जिससे आप लोग इस कंपटीशन को बीट कर सको, क्योंकि यार सब्जेक्ट वाइज कंपटीशन बहुत ज्यादा है, वो अभी आपको सच में पता लग जाएगा Y485 coupon code लगा के। यहां पे देखो क्या है, सबसे पहले आप लोग देखिए कि यहां पे जो बच्चों ने इस बार नंबर ऑफ टेस्ट चुने हैं वो फोर प्लस है, और पिछले बार के कंपैरिजन में कम से कम ये मान के चलिए कि दो पेपर ज्यादा चुने हैं बच्चों ने ऑन एन एवरेज की मैं यहां पे बात करता हूं। और यहां पे सबसे ज्यादा जो नंबर देखने को मिला है वो है इंग्लिश का, दस लाख से ज्यादा बच्चों ने क्या किया है, इसको ऑप्ट किया है एप्लीकेशन फॉर्म्स के अंदर अगर मैं बात करूं, यानी कि ये नंबर अपने आप में बहुत बड़ा हो गया, दस लाख बच्चे ने चुन लिया है इंग्लिश को। इसके बाद में जर्नल टेस्ट लगभग सवा आठ लाख में बोल दूं या साढ़े आठ लाख ऑलमोस्ट है, क्योंकि आठ लाख चौंतीस हजार दो सौ सात लोगों ने चुना और पिछले बार के कंपैरिजन में बढ़ गया है नंबर। केमिस्ट्री की बात करूं तो सात लाख है, फिजिक्स की बात करूं तो छह पॉइंट बहत्तर है, मैथ की बात करूं तो चार पॉइंट छियासी है, बायोलॉजी लगभग चार लाख है, इकोनॉमिक्स की बात करूं तो लगभग दो लाख प्लस है, बिजनेस स्टडीज one point nine three lakh है, अकाउंटेंसी की बात करूं एक पॉइंट अस्सी है, और यहां पे पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो एक लाख इकसठ हजार तीन सौ तैंतीस है, हिस्ट्री की बात करते हैं तो एक लाख सैंतीस हजार पांच सौ अड़सठ है। और ये अगर मैं यहां पे बात करूं ना बेटा पेपर्स, तो यहां पे ह्यूमैनिटीज और अगर मैं कॉमर्स की बात करता हूं तो इनके नंबर थोड़ा इंक्रीज हुआ है एज कंपेयर टू साइंस के। साइंस के अंदर तो ड्रास्टिक चेंज आप सभी को देखने को मिला है यहां पे, और इंग्लिश जीटी के अंदर तो भैया तगड़े लेवल पे। हिंदी की मैं बात करता हूं तो हिंदी में लगभग दो लाख सात हजार लोगों ने इसको चुना है, यानी कि सर अगर मैं कंपटीशन वाइज जाता हूं तो कंपटीशन तो है भैया तगड़ा, चाहे ह्यूमैनिटीज की बात करूं, कॉमर्स की बात करूं, साइंस की बात करूं, तो यहां पे नंबर इंक्रीज हुआ है। और टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशंस की बात करूं जिन्होंने फी पे कर दी है वो तेरह पॉइंट चार है, यानी कि लगभग साढ़े तेरह लाख लोग हैं। और एक चीज याद रखिए, दस लाख प्लस अगर कोई नंबर जाता है ना तो अपने आप में वो बहुत बड़ा नंबर होता है, ये चीज दिमाग में बिठा लीजिएगा। और यहां पे मेल कैंडिडेट है सेवन पॉइंट वन है, यानी कि सेवन पॉइंट वन लाख है, फीमेल कैंडिडेट सिक्स पॉइंट थ्री लाख है। और अगर मैं स्टेट वाइज जाऊं कि यार किस किस स्टेट से सबसे ज्यादा एप्लीकेशन फॉर्म्स देखने को मिले हैं, तो भैया यहां पे उत्तर प्रदेश ने बाजी मार ली है और तीन लाख तैंतालीस हजार से ज्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने इसके लिए रजिस्ट्रेशन किया है CUET के अंदर। दिल्ली ने लगभग डेढ़ लाख है, बिहार लगभग एक लाख है, झारखंड लगभग नब्बे हजार है, राजस्थान बयासी हजार है, मध्य प्रदेश सतहत्तर हजार है, हरियाणा सेवेंटी फाइव के है। और यह सबसे बड़ी बात है, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो सबसे ज्यादा देखने को मिला है, इसका कंप्लीट मैं आप सभी को सारा ब्यौरा बताने वाला हूं। और यह मान के चलिए कि ये जो पेपर आप सभी को नजर आ रहे हैं यहां पे इंग्लिश हिंदी की मैं बात करूं और उसके अलावा ये जो आप लोगों के हैं कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज के और साइंस के जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर आप लोगों को यही मान के चलना है कि यार ऑफलाइन पेपर होता हुआ नजर आ रहा है। यह अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है यार। यहां पे मैं अगर बात करूं नंबर वाइज मैंने आपको बता दिया है, इसका डिटेल्ड एनालिसिस मैं आप सभी के लिए लेके आऊंगा, बट अभी आप सभी को नंबर जानना जरूरी था तो वो नंबर मैंने आपको बता दिया है कि यार कितने नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन आए हैं। और यार जो ये नंबर मेरे को लग रहा है साढ़े तेरह, इसको देखते हुए तो यही है कि एक बार वापस आप लोगों के रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स ओपन होने वाले हैं, तो ये मान के चलिए कि भैया बल्ले ही बल्ले हैं। और सबसे बड़ी बात है कि यहां से आगे जो है वो टाइम आप सभी के लिए बहुत क्रूशियल है। लगभग तीस दिन का जो सफर बचा है, क्योंकि बारह तारीख पे बैठे हैं, पंद्रह तारीख से एग्जाम है, ऑलमोस्ट तीस या तैंतीस दिन आप सभी के हैं, तो इसको मैक्सिमाइज करना है। और मैक्सिमाइज करने के लिए आप सभी के लिए सबसे बेस्ट है कि प्रतिज्ञा 2.0 बैच है, उसको लॉन्च कर दिया गया है। Y four eight five coupon code लगा के आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, तैयारी जबरदस्त तरीके से करते हुए आगे बढ़ सकते हो। क्योंकि यार देखो तैयारी करनी है, कंपटीशन को बीट करना है, चाहे हम आर्ट्स के हैं, साइंस के हैं, कॉमर्स के हैं, लेकिन सर अच्छे से जाएं, अपनी मनपसंद यूनिवर्सिटी में जाएं, तब जाके मजा आता है। तो Y four eight five coupon code लगा के आप लोग एनरोल कर सकते हो। कैसे एनरोल करना है मैं बता देता हूं, क्योंकि देखो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है जानना। सबसे पहले अड्डा 24/7 सर्च करना है, पहले लिंक पे जाना है, यहां पे जाना है ऑल कोर्सेज पे। कहां जाना है बेटा? ऑल कोर्सेज पे जाना है, यूजी एंड पीजी पे क्लिक करना है, यूजी पे क्लिक करना है। इसके बाद में साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, जिस भी स्ट्रीम के हो सेम प्रोसेस है, उस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। अगर इंग्लिश जीटी का चाहिए तो इंग्लिश जीटी पे, आर्ट्स के तो आर्ट्स पे करा, साइंस के तो साइंस के, कॉमर्स के तो कॉमर्स। फॉर एग्जाम्पल साइंस के तो साइंस पे क्लिक किया। यहां पे देखो ये रहा, अभी आप लोगों के लिए देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहां पे, अगर यहां पे साइंस का नहीं दिख रहा है ना तो एक बार क्या करोगे, यहां पे आपको आना है, यहां पे देखो नीचे रहा, ये रहा प्रतिज्ञा 2.0। इस प्रतिज्ञा 2.0 पे आप लोगों को जाना है। ये प्रतिज्ञा 2.0 है, प्रतिज्ञा 2.0 प्लस है, ठीक है बेटा। प्लस में आप लोगों को बुक्स वगैरह मिल रही है और 2.0 में नॉर्मल है। अब देख लो आपको बुक्स चाहिए तो इसके साथ है, ये पीवाईपी किट है इसके साथ, ठीक है बेटा, समझ में आया। ये देखो लिखा हुआ है ना विद, और यहां पे क्या है, one stop solution for CUET exam, यानी कि सारी चीजें इसके अंदर मिल रही है प्लस के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जांपल प्रतिज्ञा 2.0 में जाना है, इस पे गए, यहां पे आप लोगों को बाय नाउ पे जाना है, यहां पे एंटर करना है, क्या कूपन कोड लगाना है, वाई फोर एट फाइव। ये वाई फोर एट फाइव आप सभी को लगाना है। जैसे ही लगाओगे बेटा देखो ये रहा, ये बैच बहुत सस्ते में आप सभी को मिल जाएगा, बीस परसेंट का ऑफ मिल रहा है, जाके फायदा उठा लो using the code Y four eight five. इसके बाद में अगर मैं यहां पे बात करता हूं सेकंड चीज, अगर आप लोग नॉर्मली बैच में जाना चाहते हो कि भैया मेरे को तो कॉमर्स के में जाना है तो कॉमर्स में जा सकते हो। देखो कॉमर्स बैच में जाना है तो कॉमर्स में आओगे, देखो ये रहा यहाँ पे, ये रहा यहाँ पे देखो प्रतिज्ञा 2.0, प्रतिज्ञा प्लस। तो प्रतिज्ञा प्लस में यह है कि आप लोगों को एडिशनली 1.0 का भी एक्सेस मिल जाता है, सारी चीजें। अगर आपको सही है कि सर मुझे तो सिर्फ पीवाईपी किट मिल जाए इसके साथ, तो आप लोग इसके अंदर जाइए, एनरोल कर लीजिए। भाई मैं यही बोलूंगा, देखो इसकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, फायदा उठा लीजिए। वाई फोर एट फाइव लगाना है और लगाने के बाद में इसके अंदर एनरोल कर लेना है, ठीक है बेटा। वाई फोर एट फाइव लगा के एनरोल कर लीजिए, जिसके अंदर भी आप सभी को जाना है उसके अंदर एनरोल कर लीजिए, क्योंकि यहां से आगे बहुत कम टाइम बचा है, बहुत कम समय बचा है जिसको आप लोगों को मैक्सिमाइज करना है। और एप्लीकेशन फॉर्म्स का स्टेटस तो मैंने आप सभी को बता दिया है। Thank you so much and bye bye to all. Comment section के अंदर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि कौन से पेपर्स ऑफलाइन होने चाहिए। Bye bye to all.